नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए जो बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए five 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 फंदों का इस्तेमाल करेंगे। और रॉन्ग साइड से देखिए ये कैसा नज़र आ रहा है और राइट साइड से इसका डिज़ाइन कुछ ऐसा नज़र आएगा। तो अगर आप इस डिज़ाइन को बनाना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो को पूरा देखिए और फिर डिज़ाइन को बनाइए। तो इसके लिए हम एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे, उसके बाद हम फाइव फंदे, फाइव फाइव ऐसे फंदे लेकर एंड में हम टू फंदे लेंगे, टू फंदे एक्स्ट्रा। तो इस डिज़ाइन को हम ऐसे बनाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने फाइव फाइव फंदे ले लिए हैं। पहले बॉर्डर बनाया है और एक फंदा आगे रखा है, फाइव बीच में, फिर फाइव फाइव और टू फंदे। तो टोटल हमारे फंदे हैं। तो फ्रेंड्स, हमने पंद्रह फंदे बीच के डिज़ाइन के लिए हैं। हम तीन डिज़ाइन बनाएंगे और दो फंदे लास्ट में, सतारह और एक आगे अठारह फंदे लिए हैं। तो हमने ना ओनली एक दो तीन, तीन ही डिब्बी बनानी है। उसके ऊपर दो फिर देखते हैं डब्बी जो बनती है, डिज़ाइन चेंज होता है और छः सिलाई में डिज़ाइन बन जाता है। दो सिलाई का डिज़ाइन है और चार सिलाई एक्स्ट्रा बनाते हैं। तो हमने क्या करना है, एक फंदा एज स्टिच हमने लेना है और फाइव फंदे, तीन, चार और पाँच, पाँच फंदे जी हैं। ऐसे पांच पांच फंदे लेकर हमने डिज़ाइन बनाना है। लेकिन उससे पहले हमने फोर सिलाई प्लेन बनानी है, सीधी पूरी सिलाई सीधी। ये सिलाई हम पूरी सीधी बनाएंगे राइट साइड से। जी देखिए, सीधी और उल्टी दो सिलाई हमने बना ली है और हम इसको दस नंबर पे बना रहे हैं। आप अपने वूल के हिसाब से सिलाई लगा सकते हैं। दो सिलाई हमने सीधी और उल्टी बनाई है, दो सिलाई और बनाएंगे सीधी और एक उल्टी। दो दो सिलाई और बनेगी तो हम चार सिलाई प्लेन बना रहे हैं। डिज़ाइन बहुत ही आसान है, जैसे ही आप बनाएंगे इसकी ग्रोथ भी अच्छी होती है और बना हुआ डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लगता है। तो इसलिए राजे आप इस डिज़ाइन को ज़रूर बनाइए। देखिए, ये तीन सिलाई हमने बनाई है, एक, एक दो तीन। अब फोर्थ सिलाई है, ये उल्टी सिलाई है, इसको भी हम बना लेंगे और राइट साइड में हम दो सिलाई का डिज़ाइन बनाएंगे तो हमारी सिक्स सिलाई कंप्लीट हो जाएगी।
ये देखिए, हमने फोर सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब हम राइट साइड में है, राइट साइड में हम इसका डिज़ाइन बनाएँगे। डिज़ाइन हमने एक फंदा स्लिप करना है और पाँच फंदों पे बनाना है, ठीक है। तो कैसे बनाएँगे, आपके पास जितने प्रोजेक्ट में फंदे हैं डाल लीजिए, दो एंड में एक्स्ट्रा और एक आगे एक्स्ट्रा एज स्टिच। अब ये देखिए, पाँच फंदों पे डिजाइन बनाना है, एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच फंदे हैं। जब पाँच फंदों में हमने डिजाइन बनाना है तो हम क्या करेंगे, हम ना पांचवें फंदे के जो साइड में ये लाइन दिखती है आपको, जे वाली है ना जी, जहाँ से हमने फंदे निकालने हैं, तो हमने इसके जो ये बीच में हमें अभी हम दिखाते हैं, एक फंदा बाद में उतारेंगे, पहले आपको समझा दें कैसे। ये तो स्लिप कर लेंगे, दो चार पांच फंदे जे हैं हमारे, इसमें डिजाइन बनाना है। ये जो लाइन है ना, इसमें से हम फोर होल नीचे जाएंगे। कितने, ये तो हमारा वैसे ही है फंदे के साथ बीच का होल, इसको नहीं छेड़ेंगे। इसके नीचे जो होल दिखता है ना, जे वाला, एक दो दो, फिर तीन और चार, जहां तक जाएंगे, एक एक दो तीन चार पांच, ऐसे गिनेंगे, इसको फाइव गिनेंगे। दो फंदों के बीच में ये पांच, तो हम कैसे गिनती काउंट करेंगे, एक दो तीन चार और पांच, ये पांचवा है। तो इनको हमने बुनना है कैसे, एक फंदा तो स्लिप करेंगे एज स्टिच जो हमारा है। अब हमने पता क्या करना है, हमने जहां से पांचवी जगह से फंदा निकालना है, मतलब फोर्थ जगह से, तो हम वहां सिलाई डाल देंगे। ऐसे सिलाई डाली, इसको ऐसे बुना और बाहर ले आए। और बाहर जब हमने फंदे को लाना है तो सिंपल लाना है, बराबर इसके, है ना, ना टाइट ना लूज। तो हम क्या करेंगे, फिर इस फंदे को जैसे ही निकाला उसके साथ इस फंदे को भी बुन लेंगे। तो हमारे दो फंदे हो गए, एक एक्स्ट्रा निकल आया और एक और। अब हमने सेकंड जगह से एक, दो, तीन, चार। तो हमने सेकंड जगह जगह से निकालना है। जैसे जहाँ से तो हमने फंदा निकाल लिया, अब ऊपर वाली, ऊपर वाले होल से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, हाथ को थोड़ा लूज रखेंगे, फिर हम फंदा निकाल लेंगे उसके बराबर, इसके बराबर, है ना, बराबर हो गया। फिर हम इस फंदे को भी बुन लेंगे, तो दो बार हमने बुन लिया, दो चार फंदे हो गए। अब हमने उसके नेक्स्ट वाले होल में से निकालना है, जहाँ से निकाल लिया ऐसे, इसको इसके बराबर रखना है, थोड़ा ये लॉन्ग, फिर थोड़ा छोटा, फिर लॉन्ग छोटा उससे, तो ऐसे ये बराबर आएँगे बुनाई के हिसाब से। इसके साथ वाले फंदे को भी बुन लेंगे। हाथ को सॉफ्ट रखना है, टाइट नहीं रखना है। टाइट रखेंगे तो डिजाइन कंजस्टेड इकट्ठा हो जाएगा। अब तीन बार निकाला तो तीन फंदे बुन लिए। अब फोर्थ बार एक होल और है, फोर्थ बार निकाल लेंगे ऐसे और फोर्थ फंदा बुनेंगे, ठीक है। और फाइव बार हम इसमें से निकाल लेंगे, दो फंदों के बीच में। ये लाइन बन गई है ना हमारी, एक दो तीन चार, यह पांचवा फंदा जहाँ से हम निकालेंगे होल में से दोनों फंदों के। तो ये थोड़ा छोटा पीस है तो इसको भी पांचवें फंदे को भी बुन लेंगे। अब ये देखिए, हमने पाँच फंदे बुने, पाँचों फंदों में बारी बारी से हमने फंदा निकाला और उसके आगे का फंदा एक सिंपल बुना, है ना, फिर फंदा निकाला बुना, फंदा निकाला बुना, फिर निकाला फंदा बुना, फिर फंदा दोनों के होल में से निकाला और बुना। तो पाँच के दस फंदे हो गए। पाँच फंदे तो निकाले थे और पाँच फंदे सिंपल जो थे वो बुन लिए, तो हमारे कितने फंदे हो गए, दस। अब जहाँ ये देखिए होल नजर आ रहे हैं पूरे प्रॉपर। अब ऐसे ही आगे के पाँच फंदे हमने देखने हैं, चाहे आप जहाँ मार्क रख लीजिए, अगर नहीं पता चलेगा स्टार्टिंग में। दो चार पाँच। अब इसमें से फिर हम होल देखेंगे फोर्थ वाला, एक दो तीन चार, तो ये होल है जहाँ से हम फंदा निकाल लेंगे इस होल से, ठीक है। तो ऐसे हम फंदा फिर निकाल लेंगे, कुछ नहीं करना है, वैसे ही सेम करना है। फंदा निकाल लिया, एक फंदा बुन लिया, ठीक है। फिर आगे सेकंड में से, सेकंड होल में से फंदा निकाला, है ना, ऐसे बराबर कर लेना है। फिर नेक्स्ट फंदा बुना, फिर इसमें से फंदा निकाला तीन बार और तीसरा फंदा बुना, फिर फंदा निकाला चार बार और चौथा फंदा बुना, फिर फंदा निकाला दोनों के बराबर होल में से ऐसे। तो पांचवा फंदा ऐसे निकालना है और इस फंदे को, पांचवें को, फिफ्थ फंदे को बुन लेना है। तो ये देखिए हमारा डिजाइन बन गया ना, दो पीस, एक जे डिजाइन एक जे। अब आगे हमने फिर पांच फंदों में से ऐसे ही सेम करना है, एक दो तीन चार पांच, पांचवें फंदे में से फोर्थ जगह पे एक दो तीन चार, जे है फोर्थ, ठीक है। जहां से फिर फंदा निकालना, जब हम देखिए फंदा निकालते हैं ना ऐसे, तो खींच कर नहीं निकालना है, ऐसे सिंपल सोबर सॉफ्ट। जब खींच के निकाल लेंगे तो ऐसे हो जाएगा, तो मजा नहीं आएगा डिजाइन का। थोड़ा सा लूज, थोड़ा सा सॉफ्ट हाथों से बराबर, मतलब निकाल लेंगे तो इस फंदे के बराबर आना चाहिए। आ गया, फिर इस फंदे को भी बुनेंगे, है ना, तो तभी तो वो टिकेगा। अब आगे फिर हमने सेकंड होल में से निकालना है, तो सॉफ्ट हाथों से दो, दो बार और इसको बुन लिया दो बार। अब तीसरी बार निकालना है तीसरे होल में से ऐसे, और तीसरा फंदा बुन लिया। अब फोर्थ होल, जो फोर्थ है ना, इसमें से निकालना है और इसको भी फोर्थ को बुन लिया। अब इन दोनों में से निकालना है, दो फंदे दिख रहे हैं, इसमें से निकालना है, ऐसे निकाला और इसको भी बुन लिया। तो लास्ट में हमने दो फंदे सिंपल सीधे बुनने हैं। ये देखिए बुन लिए। अब हमारा डिजाइन देखिए ऐसे आएगा। ऐसे ही हमने इसमें भी बनाया है, जी देखिए, है ना, बहुत सुंदर बना है। तो ऐसे हमारा ये डिजाइन बन गया। अब हमने क्या करना है, फंदे हमारे टेन बन गए, टेन टेन रखे थे हमने फाइव फाइव फाइव, लेकिन उसमें से हमने पांच पांच फंदे निकाले थे। तो अब हमने क्या करना है, ध्यान से देखना फ्रेंड्स, मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप इसको बना सकते हैं बिगनर भी। एक फंदा तो एज स्टिच उतार लिया, एक फंदा हमने बुन लिया। अब ये देखिए दस फंदे थे तो हमारे ये उल्टा बुना था, ये फंदा हमने निकाला था, ये तो उल्टा बुना था, सीधा बुना था ना, तो इधर उल्टा आ गया था, एक हमने निकाला था और बुना हुआ और निकाला हुआ फंदा दोनों को हमने एक करना है, दो का।
ऐसे दो का एक किया, फिर बुना हुआ और निकाला हुआ फंदा, दो का एक करना है। पहले बुना हुआ आना चाहिए, जो बुना हुआ है ना उधर से सीधा बुना था, इधर उल्टा दिख रहा है उसको और साथ वाले दो का एक, फिर दो का एक, फिर दो का एक। जब ऐसे हम करेंगे दो का एक दो का एक, तो ऐसा डिजाइन दिखेगा। ठीक है, आगे फिर देखिए दस फंदे हैं जे अलग से दिख रहे हैं। इसमें देखिए जे हमारे फंदे बुने हुए हैं, एक दो तीन चार पांच, ये हमने सीधे बुने थे, बीच में हमने पांच फंदे सीधे निकाले थे। तो हम बुने हुए को और निकाले हुए ऐसे फंदा दो का एक करना है। जे नहीं है कि हमने निकाला हुआ पहले लेना है, नो, पहले बुना हुआ फिर फंदा निकाला हुआ। तो दो का एक, मतलब जो ये रॉन्ग साइड है ना, आने पूरे दो का एक दो का एक है, ऐसे दो का एक दो का एक, फिर आगे वाले पांच फंदे। जे आपने राजे ध्यान रखना है तभी ये डिजाइन आएगा, वरना उल्ट पुलट हो जाएगा। दो का एक और लास्ट में हमारा सिंपल एक फंदा। ठीक है, अब हम आते हैं इसकी राइट साइड में और ये देखिए डिजाइन बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। अब इन्हीं छह सिलाइयों को हमने रिपीट करना है, लेकिन डिजाइन हमारा जो हमारे पांच फंदे हैं इसके बीच में आना है। बीच में मतलब तीन फंदों के तीन फंदे बुनेंगे उसके बीच में आना है। तो हम क्या करेंगे, हम पहले फोर सिलाई बुनेंगे सीधी, एक प्लेन सीधी है ना, फिर उल्टी, फिर सीधी, फिर उल्टी। तो हम पहले सीधी बुनेंगे, अब हम उल्टी बुनेंगे सेकंड सिलाई, जो प्लेन बीच में आती है चार सिलाइयां, तो सेकंड सिलाई पूरी उल्टी। ये देखिए दो सिलाई हमने बना ली है, दो सिलाई और बनाएंगे। ये थर्ड सिलाई है हमारी बिल्कुल पूरी सीधी, ऑल स्टिचेस सीधे बनाएंगे। जो देखिए तीन सिलाई बन गई है, एक दो तीन। अब फोर्थ सिलाई बनाएंगे रॉन्ग साइड से, ऑल स्टिचेस उल्टे, रॉन्ग साइड है। जी देखिए फ्रेंड्स हमने चार सिलाई बना ली है, बीच में सिंपल एक दो तीन चार, चार होगी। अब हमने इस डिजाइन को पहले एक फंदा बुना था और पांच फंदे छोड़े थे, तो फिर हमने जहां से फंदा निकाला था। अब हमने जहां से फंदा नहीं निकालना है, अब हमने इसके बीच में से फंदा निकालना है, लेकिन जहां पे डिजाइन नहीं बनेगा जहां पे बनेगा। तो हम क्या करेंगे, एक फंदा लिया, फिर हमने दो, तीन फंदे सिंपल बुने। अब हम इसके बीच में से निकालना है जे जहाँ से। जे तीन फंदे हमने बुनने हैं पहले, फिर हमने पाँच फंदे लेने हैं, क्योंकि जहाँ डिज़ाइन हम नहीं बना रहे हैं तीन वाला, हम पाँच फंदों का पे बनाएँगे, फिर हम पाँच फंदों पे जहाँ पे। पीछे हमारे चार, जब हम प्रोजेक्ट में बनाएँगे ऐसे ही तो लास्ट में हमारे चार फंदे छूटेंगे, ठीक है? और फ़र्स्ट में हमारे तीन फंदे मतलब चार फंदे ही छूटेंगे। दो, चार। चार फ़र्स्ट में छोड़ेंगे, एक एज स्टिच वाला और तीन जे। जे आपने ध्यान रखना है। उसके बाद, सॉरी, चार फंदे लास्ट में छूटेंगे, जहाँ पे हम डिज़ाइन नहीं डालेंगे और चार फ्रंट के। जैसे भी आप अपने प्रोजेक्ट में पूरा डिज़ाइन सेट करेंगे तो ऐसे ही करेंगे। स्टार्टिंग में ऐसे करेंगे, एंड में जैसे हम कर रहे हैं ना वैसे ही करेंगे। तो आपने ऐसे बनाना है, इसका ध्यान रखना, वरना डिज़ाइन एक्स्ट्रा चला जाएगा या इधर को एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। बस जब हम ऐसे एक फंदा स्लिप करके, जैसे हमने फ़र्स्ट सिलाई बनाई, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, दो सिलाई डिज़ाइन की बनाई थी, उसमें जैसे हमने बनाया वैसा सेम बनाना है, तभी डिज़ाइन ठीक आएगा। जब हम सेकंड लाइन अब डालेंगे, सेकंड डिज़ाइन डालेंगे, तो हम क्या करेंगे, हमने फोर फंदे ले लिए, एक एच स्टिच, तीन ए। अब हमारे पास जे पाँच फंदे हैं, तो जहाँ पे हमने डिज़ाइन बीच में डालना है, वैसे हमारे जे पाँच फंदे थे ना, तो पाँच फंदों का डिज़ाइन था, तो जहाँ से निकला था डिज़ाइन, जहाँ से, अब हमने जहाँ से जो निकला डिज़ाइन दो छोड़ देने हैं, इसके बीच में से फंदा निका, फंदे निकालने हैं, तो ये सेंटर में आएगा। तो बीच में निकालने हैं तो उससे पहले वाले पाँच फंदे हमने लेने हैं, और पाँच फंदों को लेने के लिए ऐसे ही अभी रखेंगे, लेकिन हम इसके साथ में चार होल नीचे जाएँगे, तो एक, दो, तीन, चार और ऊपर वाला पाँच, तो हम फोर्थ में जाएँगे, एक, दो, तीन और जे है चार, तो चार फंदे में नीचे जाएँगे तो एक स्टिच निकाल लेंगे फंदा, और इसको बराबर करेंगे और इसको बुन लेंगे। फिर सेकंड होल में से निकाल लेंगे और इसको बुनेंगे सेकंड को, थर्ड में से निकाल लेंगे। निकालने वैसे है जैसे हमने पहले बताया था, थर्ड फंदा बुनेंगे, फोर्थ में से निकाल लेंगे, फोर्थ फंदा बुनेंगे, फिफ्थ में से निकाल लेंगे तो फिफ्थ फंदा बुन लेंगे, तो हमारा डिजाइन बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा। ठीक है, तो ऐसे हमने करना है और ऐसे ही आगे के पाँच फंदों में हमने करना है, ये जहाँ से। तो ये डिजाइन हमारा बन गया। आगे के पाँच फंदों में हम फिर वैसे ही निकाल के आपको दिखाते हैं।
एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है। जो देखिए फ्रेंड्स, हमारे दो डिजाइन आए हैं, पहले तीन थे ना, अब दो। अब लास्ट में हमने चार फंदे सिंपल बुनने हैं, एक, दो, तीन, चार। तो हमारा डिजाइन कंप्लीट हो गया। चार ये है, चार ये हैं। अब इसके बीच में हमने फिर से चार सिलाई बनानी है सिंपल। तो इसी डिजाइन को आपने रिपीट करना है। पहले तो हम डिजाइन के साथ वाली उल्टी सिलाई बनाएंगे, चार फंदे सिंपल बुनेंगे और दो का एक करेंगे, बुना हुआ फंदा और निकाला हुआ फंदा। तो ऐसे हम दो का एक, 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 फिर दो का एक, ऐसे पूरे दस फंदों को पांच फंदे कर देंगे। लेकिन तरीका आपको पता है। अब लास्ट में चार फंदे हम सिंपल बुनेंगे। तो हमारा डिजाइन ये देखना कैसा सुंदर बन के आया है, ये देखिए, है ना। तो ऐसे आपने डिजाइन को बनाना है, बहुत प्यारा लगता है। इसको किसी भी कलर में डालिए तो बन के बहुत अच्छा आएगा। लेडीज के लिए, जेंट्स के लिए बेस्ट डिजाइन है और बेबी के लिए तो ये है ही। तो ऐसे आपने इन्हीं बारह सिलाई को रिपीट करना है और डिजाइन आपका रेडी हो जाएगा। अब जब नेक्स्ट हम डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो हम एक सिंपल फंदा बुनेंगे जैसे फर्स्ट सिलाई में बुने। तो ऐसे डिजाइन बन जाएगा ना जब, तो ऐसे लगेगा, ये देखिए, है ना। पहले हमने जहां से डिजाइन स्टार्ट किया, फिर उसके बीच में आया, है ना, तो फिर, फिर वही फर्स्ट वाला आया, फिर उसके बीच में आया। अब फिर जहां फर्स्ट एक फंदा स्लिप करेंगे और पांच फंदों पे डिजाइन डालेंगे। तो ऐसे हमारा डिजाइन बनकर रेडी हो जाएगा, बहुत ही सुंदर सा। तो फिर फ्रेंड्स आप इसको बनाइए और हमारे साथ शेयर करिए। Thank you.